जय हिंद दोस्तों, आज की क्लास प्रारंभ उससे पहले आपको बता दें कि आपने Unacademy app तो डाउनलोड कर ही लिया होगा, ना किया हो तो कर लें, और उसमें जाकर के आपको Free Plan Unacademy के माध्यम से मिल रहा है, जिसमें आपको M P P S C select करके SUMITJAIN रेफरल कोड डालना है और आप फ्री में लाभ ले सकते हैं। आपको बता दें कि Free Plan के अंतर्गत आपको 500 प्लस लाइव क्लासें मिलेंगी, जिसमें आप अपने के, के डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं। टॉप 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर आपको इसमें अध्ययन कराएंगे। साथ ही साथ डेली और वीकली Free Mock Tests होते हैं, जिसमें आप अपना एनालिसिस कर सकते हैं। M P P S C, MP police, MP constable, MP SI, jail प्रहरी आदि जितने भी एग्जाम एमपी के आप उनकी तैयारी आपको फ्री कराई जाएगी। फ्री में लाइव क्विज भी है, जिसमें बीस हज़ार प्लस क्वेश्चन है, उसके माध्यम से भी आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। टी ट्वेंटी सीरीज डेली सोमवार से लेकर के शनिवार तक रात को आठ बजे होती है। बीस मिनट में बीस प्रश्नों के उत्तर आपको देते हैं। तो इस प्रकार से बेनिफिट्स हैं आपको Free Plan के। एमपी के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे। आप साथ ही साथ डेली लाइव क्लास आप इसमें पढ़ सकते हैं। इस, इसके अंतर्गत आपको बता दें कि फ्री क्लास में आप M P P S C, MP police, MP SI आदि जो भी आपके एमपी के एग्जाम हो रहे हैं उन सब की तैयारी कराई जाएगी। चलिए अब क्लास। जय हिंद दोस्तों, मैं अमित शास्त्री निरंतर आपसे हिंदी व्याकरण के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा कर रहा हूं। उसी में कल तक जहां पर हमने चर्चा की थी उसके आगे आज इस एक हज़ार प्रश्नों की पीडीएफ में बढ़ते हैं और महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कमेंट खोल लें आप और कमेंट में फटाफट उत्तर बताना है। कई मित्र बहुत अच्छे बिल्कुल सही उत्तर बताते हैं, उनकी तैयारी देख करके लगता है कि ये तो नौकरी लेकर के ही रहेंगे। आप सब भी लेकर के रहेंगे, हमारे पूरे वीडियो देखें। संख्यावाचक विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? पढ़े हों आपने विशेषण तो जल्दी से बता दीजिए दोस्तों कि संख्यावाचक विशेषण कितने प्रकार के होते हैं। कमेंट में आपको उत्तर बताना है और सबसे पहले कौन इस प्रश्न का उत्तर कमेंट करके बिल्कुल सही देता है। हाँ बिल्कुल इन तीन में ही से है। तो आपको बता दें कि जो संख्यावाचक विशेषण हैं वह कितने तीन प्रकार के होते हैं। बी उत्तर ठीक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। कौन सा शब्द परिमाण बोधक विशेषण है? परिमाण बोधक विशेषण आपको बतलाना है, इनमें से कौन सा शब्द है। तो हाँ जल्दी से ए बी सी या डी। तो आपको बता दें कि सेर भर दूध ये क्या है? परिमाण बोधक है। ठीक है, चार गज तो संख्या बोधक हो गया। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? सेर भर दूध, वह क्या हो जाएगा? परिमाण बोधक। आगे, प्रयोग की दृष्टि से विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण पढ़े हैं दोस्तों, जल्दी से बता दें। यदि ना पढ़े हो तो पूरी तैयारी करनी हो तो हमारे YouTube channel top fifty study को Subscribe कर लें जाकर के, और इस वीडियो को भी आप लाइक कर दें, क्योंकि इसी चैनल पर हम आपको पूरा सिलेबस क्रम से पढ़ा रहे हैं और आगे भी पढ़ाएंगे। तो प्रयोग की दृष्टि से विशेषण कितने प्रकार के हैं? तो आपको बता दें प्रयोग की दृष्टि से विशेषण दो प्रकार के होते हैं।
आगे महत्वपूर्ण, इनमें से कौन विधेय विशेषण है? ऐसी प्रश्न आते हैं पेपर में, दिमाग घूम जाता है कई लोगों का। तो विधेय विशेषण बताना है इनमें से कौन, तो आपको बता दें मेरा लड़का आलसी है, इस वाक्य में विधेय विशेषण है, ठीक है। इनमें से कौन सा शब्द मूलावस्था है? मूल अवस्था मतलब मूल रूप में है, तो आपको बता दें प्रियतर, ये तो मूल रूप में नहीं है, प्रियतम भी नहीं, सुंदर है। अब सुंदर की फिर अगली अवस्थाएं हो जाएंगी सुंदर तर, सुंदरतम, ठीक है, सुंदरतम सुंदरतर ये आगे की अवस्था है। मूल अवस्था क्या है? सुंदर, ऐसे ही होता है। दांत का उच्चारण स्थान क्या है? ठीक है, दांत का उच्चारण स्थान आपको बताना है, तो वह हो जाएगा नाक। हिंदी में कितने वर्ण हैं? हिंदी में वर्णों की संख्या कई बार पूछी गई, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, बचपन से ही पढ़े हैं, बावन वर्ण, बावन खड़ी। हिंदी भाषा का जन्म कहाँ हुआ है? उत्तर भारत, आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बता दें हिंदी भाषा का जन्म कहाँ हुआ? तो उत्तर भारत में, ठीक है ना। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश सब उत्तर भारत के वो है अंग। हिंदी खड़ी बोली किस जिला में बोली जाती है? बोलियों से संबंधित प्रश्न आ गया। इस पीडीएफ में आपको सब कुछ मिक्स मिलेगा। तो रामपुर, मेरठ, देहरादून कहाँ पर बोली जाती है भैया खड़ी बोली? तो रामपुर में, मेरठ में, देहरादून सभी में बोली जाती है, तो इनमें से सभी इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। अब वेरी वेरी आईएमपी प्रश्न आ गया आपका हिंदी भाषा से संबंधित, जिसको हम वेरी वेरी आईएमपी बोल दें मतलब उसको आपको रट लेना है, ठीक है। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? भाषाई आधार पर किस राज्य का गठन हुआ है वो आपको बतलाना है। तो आपको बता दें कि भाषाई आधार पर सबसे पहले आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था। हाँ, कई मित्र बिल्कुल फटाक से कमेंट कर देते हैं, बहुत अच्छा लगता है, ऐसे ही करते जाएं। भाषा के कितने रूप होते हैं? भाषा के रूप बताना है, कितने होते हैं? तो आपको बता दें कि भाषा के दो रूप हैं। अब कौन कौन से हैं? तो भैया दो रूप हैं, लिखित और मौखिक, दो रूप होते हैं भाषा के। आगे, कौन सी भाषा इस देश की पुरानी है? अपन भाई भारत देश में रहते हैं, गर्व की बात है, तो यहाँ पर कौन सी भाषा पुरानी है? तो सबसे व्यवस्थित, तो जिस भाषा से सभी भाषाओं का जन्म हुआ, ऐसी संस्कृत भाषा सबसे पुरानी है। कौन सा भाषा, कौन सी भाषा होना चाहिए मध्य प्रदेश की प्रमुख भाषा है? मध्य प्रदेश की प्रमुख भाषा आपको बतलानी है, इनमें से कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की जो प्रमुख भाषा है वह कौन सी हो जाएगी यहाँ पर? मागधी। कौन सी हो जाएगी दोस्तों? मागधी। हाँ, आगे भाषा से संबंधित बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं।
मगही किस भाषा की उपबोली है? किस भाषा की उपबोली है भैया मगही, जल्दी से बता दीजिए। तो मगही जो है वह राजस्थानी भाषा की उपबोली है। किसकी है? राजस्थानी की। निम्न में से कौन सी भाषा भारत की प्रथम देश भाषा है? प्रथम देश भाषा आपको बतलाना है, भारत की प्रथम देश भाषा। तो देश भाषा है पाली। कौन सी है? पाली, याद रखना। दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? कई बार पूछ लिया गया है, रट जाना चाहिए ये प्रश्न तो, कई बार मैंने देखा पूछा गया है। तो दक्षिण भारत में जो हिंदी भाषा का मुख्यालय है वह कहाँ पर है? चेन्नई में, याद रखिएगा। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? रट ही जाना चाहिए, हिंदी की तैयारी कर रहे हैं तो। तो हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। संस्कृत कौन सी में लिखी जाती है? संस्कृत भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, ठीक है, याद रखिएगा दोनों। निम्न में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती? चार भाषाएं दी हैं यहाँ पर। अब ये भी इनमें चारों में से भी देवनागरी लिपि में कौन सी भाषा लिखी जाती है जल्दी से बता दें। तो सिंधी तो लिखी नहीं जाती, तो ब्राचड़ में होती है, उड़िया भी नहीं लिखी जाती है, गुजराती भी नहीं, हाँ मराठी जो है वह देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। उच्चारण में वायु प्रक्षेप की दृष्टि से व्यंजनों के कितने प्रकार हैं? वायु प्रक्षेप की दृष्टि से व्यंजनों के प्रकार बताना है तो आपको बता दें दो प्रकार हैं, ठीक है। वर्णमाला का वीडियो हमारा देखना हो तो देख सकते हैं। ता ध्वनि का सही उच्चारण स्थान क्या है? ता, मैंने आपको पहले ही बताया था कि तवर्ग जो है वह दंत से बोला जाता है। बोल करके देखो, ता, था, दा, धा, ना, दोनों दांत आपस में मिल रहा है, इसलिए क्या हो गया? दंत हो गया। ऐसे आप बोल करके लगा सकते हैं। वा का उच्चारण स्थान क्या है? तो संस्कृत में हमने पढ़ा है कि बकारस दंतोष्ठम, ठीक है। संस्कृत की भी यदि आपको तैयारी करनी हो तो हमारे YouTube channel top fifty study पर पूरे वीडियो आपके संस्कृत के संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, पूरी व्याकरण, प्रैक्टिस सेट, 150 प्रश्नों का महाअभ्यास, सब कुछ आपको मिल जाएगा, तो आप तैयारी कर सकते हैं। तो हमने बताया वकारस दंतोष्ठम, तो दंतोष्ठ क्या हो जाएगा? वाक का उच्चारण स्थान हो जाएगा। आगे महेंद्र का संधि विच्छेद, हमारी ट्रिक आप यहाँ पे लगा लें, संधि जिसने पढ़ी होगी कि एक मात्रा है मतलब गुण संधि, ठीक है। अब इसको अपन तोड़ लेते हैं तो महा मतलब महान है प्लस इंद्र जो, तो महान इंद्र है जो, वह कौन हो जाएगा? महेंद्र। तो एक मात्रा लगी है मतलब यहाँ पर कौन सी संधि पूछ लेता तो गुण संधि यहाँ पर हो जाती, ठीक है। वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों यदि प्रश्न पसंद आ रहे हो, आपको समझ में आ रहा हो।
आगे, निम्न में से दंत ध्वनि कौन सी है? दंत मतलब जिसका उच्चारण स्थान दंत हो। अभी हाल हमने बताया था भाई कि कौन सा वर्ग पूरा का पूरा दंत है, तो ता वर्ग जो है दंत है, तो ता था दा धा ना, ये सारे कैसी हैं? दंत ध्वनि है। उच्चारण स्थान बिल्कुल रट लीजिए आप पूरे। निम्न में से कंठ ध्वनि कौन सी है? कंठ मतलब जिनका उच्चारण स्थान कंठ है, तो पहला जो वर्ग है वो कंठ का है, कवर्ग। अब इनमें से कवर्ग का आप देख लो, का तो है नहीं, तो का खा गा घा, गा घा कवर्ग के हैं। प्रत्येक वर्ग में कितने वर्ण होते हैं? पांच वर्ण होते हैं। कितने होते हैं प्रत्येक वर्ग में? पांच वर्ण होते हैं। तो यहाँ पर कवर्ग का क्या उच्चारण स्थान हो जाए? गा और घा। लाइक ना किया हो तो दोस्तों जरूर करना वीडियो को अभी तक। आगे देखें, दक्षिण भारत में हिंदी प्रचारणी सभा का मुख्यालय कहाँ है? ये पिछले वीडियो में था, रिपीट हो गया है, कोई बात नहीं। तो दक्षिण भारत में हिंदी प्रचारणी सभा का मुख्यालय कहाँ पर है? चेन्नई में। ठीक है, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। आगे ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे, इसलिए चैनल से आप जुड़ जाएं और अगले वीडियो में पुनः हम इसी प्रकार के प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों एक और महत्वपूर्ण बात बता दें कि Unacademy app में MPPSC के लिए फ्री टेस्ट सीरीज चालू हो गई है, जिसमें से आपको 20 मिनट में 20 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। डेली ये आपका एनालिसिस होगा और इसमें टी ट्वेंटी सीरीज में वीकली फ्री लाइव फुल आपको मॉक टेस्ट यहाँ पर दिया जाएगा। MPPSC Prelims, jail Prahari, MP police constable, sub inspector सभी पेपर की आपको एनालिसिस टॉप एजुकेटर के माध्यम से कराया जाए। आपको यदि जुड़ना चाहते हो, आप पढ़ना चाहते हो तो डाउनलोड करें Unacademy app प्ले स्टोर से और फिर वहाँ पर MPPSC आप सेलेक्ट करेंगे। MPPSC select करने के बाद आप जैसे ही SUMITJAIN रेफरल कोड डालेंगे तो आपके लिए Free Plan चालू हो जाएगा। तो आप इसको याद रखें और अच्छे से तैयारी करके आप लाभ ले सकते हैं। तो फ्री यदि आपको पढ़ना है तो रेफरल कोड डालना है SUMITJAIN और Free Plan आपका शुरू हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लाभ ले सकते हैं। जय हिंद।